Earl Nightingale का जन्म 12 मार्च 1921 कोलांग बीच, अमेरिका में हुआ था। वह एक मशहूर अमेरिकी रेडियो स्पीकर और लेखक थे, जो ज़्यादातर मानवीय चरित्र विकास, प्रेरणा और सार्थक अस्तित्व के विषयों से संबंधित लेखन और भाषण करते थे। 1956 तक Earl Nightingale एक सफल रेडियो उद्घोषक थे। उन्हें the voice of sky king के रूप में जाना जाता था। वे खुद के दैनिक रेडियो और टेलीविज़न शो भी चलाते थे। आगे चलकर उन्होंने एक छोटी सी जीवन बीमा कंपनी खरीदी और अपनी बिक्री कर्मचारियों को अपने प्रेरक और उत्साहजनक संदेशों से इतना प्रेरित किया कि वह कंपनी एक सफल बीमा कंपनी बन गई। बाद में अर्ल ने एक भाषण लिखकर उसे रिकॉर्ड किया ताकि उसके बाहर रहने पर भी उसके कर्मचारी उत्साहित और प्रेरित बने रहे। यह भाषण था THE STRANGESTSECRET. Earl का यह संदेश काफ़ी मशहूर हुआ और दुनिया भर में लाखों लोगों के जीवन को प्रभावित और परिवर्तित किया। आज 60 से अधिक वर्षों के बाद भी यह सबसे शक्तिशाली और प्रभावशाली संदेशों में से एक बना हुआ है। यह हर उस व्यक्ति के जीवन को बदलने की क्षमता रखता है जो इसे सुनता है। सबसे आश्चर्यजनक रहस्य। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस दुनिया का सबसे आश्चर्यजनक रहस्य क्या है। इस बात को अभी बहुत लंबा समय नहीं गुजरा है कि महान चिकित्सक और नोबेल पुरस्कार विजेता अल्बर्ट श्वेजर ने लंदन में एक इंटरव्यू के दौरान किसी रिपोर्टर ने पूछा, डॉक्टर, आज आदमी के साथ सबसे गलत बात क्या है? महान डॉक्टर ने एक पल मौन रहे और फिर उन्होंने कहा, सिर्फ़ ये कि आदमी सोचता नहीं है। और आज मैं भी इसी के बारे में आपसे बात करना चाहता हूँ। आज हम एक सुनहरे युग में रह रहे हैं। यह वह दौर है जिसके लिए आदमी हज़ारों वर्षों से सपने देख रहा था और मेहनत कर रहा था। लेकिन जब आज ये दौर हमें उपलब्ध हो गया है तो हमने इसे प्रदत्त मान लिया है, यूँ ही उपहार में मिला हुआ। लेकिन इसके पीछे छिपे संघर्ष और मेहनत को हम लोग भूल गए हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि दरअसल होता क्या है? चलिए हम ऐसे सौ लोगों को लेते हैं जिन्होंने 25 वर्ष की उम्र में अपने करियर की शुरुआत की। क्या आपको अनुमान है कि पैंसठ वर्ष की उम्र तक पहुँचते पहुँचते इनके साथ क्या होगा? 25 की उम्र में शुरुआत करते हुए इन सब का विश्वास है कि ये कामयाब होंगे। यदि आप इनमें से किसी से भी पूछें कि क्या आप कामयाब होना चाहते हैं, तो वो कहेंगे निश्चित तौर पर। और आपने गौर भी किया होगा कि उनकी आँखों में जीवन के प्रति उत्सुकता, एक जिज्ञासा है, आँखों में खास तरीके की चमक है, हाव भाव में एक स्पष्ट दृढ़ता है और जीवन उसके सामने एक खूबसूरत, एक रोचक अभिनय की तरह होगा। लेकिन पैंसठ वर्ष की उम्र आते आते जानते हैं क्या होगा? पैंसठ वर्ष की उम्र तक उनमें से एक अमीर बन गया होगा, चार आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर हो चुके होंगे, इस उम्र में भी काम कर रहे होंगे और बाकी नब्बे टूट चुके होंगे। अब जरा एक पल सोचिए, सौ में से सिर्फ़ पाँच किसी स्तर तक पहुँच सके, इतने ज़्यादा नाकाम क्यों रहे? उस चमक, उस चिंगारी का क्या हुआ जो 25 वर्ष की उम्र में उनके भीतर थी? वे सपने, वे उम्मीदें, वे योजनाएँ क्या हुई? आदमी जो करना चाहता था और जो कर पाता है, उसके बीच इतना बड़ा अंतर क्यों है? जब हम ये कहते हैं कि सिर्फ़ पाँच परसेंट ने सफलता हासिल की तो हमें सफलता को स्पष्ट भी करना होगा, और यह है सफलता की परिभाषा। सफलता का अर्थ है किसी महान लक्ष्य को स्पष्ट निर्धारित कर उस दिशा में आगे बढ़ना। अगर एक आदमी पहले से ही निर्धारित लक्ष्य की दिशा में काम कर रहा है और जानता है कि वह कहाँ जा रहा है और कहाँ उसे जाना है तो वही आदमी सफल है। यदि वह ऐसा नहीं कर रहा है तो वह असफल है। यानी सफलता निर्धारित लक्ष्य को समझते हुए उस दिशा में आगे बढ़ना है। महान मनोवैज्ञानिक रोलो ने एक अद्भुत किताब लिखी है, मनुष्य की स्वयं की खोज। इस पुस्तक में उन्होंने कहा है, हमारे समाज में साहस और हौसले की विपरीत चीज़ कायरता नहीं है, बल्कि यह है अनुरूपता। आज हमारे सामने जो सबसे बड़ी मुसीबत है, वह है अनुरूपता, यानी बिना सोचे समझे भीड़ के अनुरूप चलने की मन की स्थिति। अधिकांश लोग वैसा ही कर रहे हैं जैसा दूसरे कर रहे हैं। ये जाने समझे बगैर कि आखिर ऐसा क्यों। लगभग सात वर्ष की उम्र से हमें पढ़ना शुरू कर देते हैं, पच्चीस के होते होते हम रोजी रोटी कमाना शुरू कर देते हैं, साथ ही परिवार की देखभाल भी। लेकिन पैंसठ की, की उम्र तक होने पर भी हम यह नहीं सीख पाते कि आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर और निश्चिंत कैसे हुआ जाए। क्यों? इसलिए कि हम बस औरों की लीक पर चलते हैं और मुश्किल यही है कि हम समाज के उस बड़े और गलत प्रतिशत का अनुकरण कर रहे हैं, यानी उन पिचानवे परसेंट का जो कामयाब हुए ही नहीं। अब सवाल यह है कि ये लोग इतनी बड़ी संख्या में औरों की नकल क्यों करते हैं? इसका उत्तर वे भी नहीं जानते। इन लोगों का विश्वास है कि परिस्थितियों ने उनका जीवन एक सांचे में गढ़ दिया है। ऐसे लोग बाहर से बाहरी शक्तियों के निर्देशित होने वाले लोग हैं। एक बार बहुत सारे कामकाजी लोगों पर एक सर्वे किया गया और उनसे सवाल पूछे गए कि आप काम पर क्यों जाते हैं, सुबह सवेरे क्यों उठते हैं? बीस में से उन्नीस लोगों के पास इसका कोई कारण नहीं था। यदि आप उनसे पूछें तो सभी लोग ये कहेंगे कि सभी लोग सवेरे उठकर काम पर निकल जाते हैं और यही कारण था, वे ऐसे करते थे क्योंकि बाकी लोग भी यही कर रहे थे। अब हम सफलता की अपनी परिभाषा पर वापस चलें। सफल कौन होता है? सिर्फ़ वही जो अपना लक्ष्य स्पष्ट कर फिर उसकी तरफ़ आगे बढ़ता है। ऐसा आदमी कहता है मुझे जीवन में ये बनना है और फिर उस दिशा में काम करना शुरू करता है। मैं आपको बताता हूँ कि सफल लोग कौन। वह स्कूल टीचर सफल है जो बच्चों को इसलिए पढ़ा रही है क्योंकि वह यही करना चाहती थी। वह औरत अपने जीवन में सफल है जो एक पत्नी और एक माँ है क्योंकि वह पत्नी और माँ ही बनना चाहती थी। वह अपनी ज़िम्मेदारी अच्छे से निभा रही है। वह कोने का गैस स्टेशन चलाने वाला आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्ष्य निर्धारित किया था। वो सेल्समैन कामयाब है जो एक टॉप सेल्समैन बनना चाहता है, इसी उद्देश्य से वह अपना व्यवसाय जमाता है। हर वो आदमी सफल है जो पहले से अपना सोचा और निर्धारित काम काफ़ी सोच विचार कर कर रहा है, क्योंकि यह वही काम है जिसे उसे सोच विचार कर करने का फैसला किया था। लेकिन 20 में से सिर्फ़ एक आदमी ही ऐसा कर पाता है और किसी से कोई प्रतिस्पर्धा की जगह वह हमसे अपना कुछ मौलिक सृजित और स्थापित करता है।
लगभग 20 सालों तक मैं उस कुंजी की खोज करता रहा जिससे आदमी के आने वाले कल के बारे में पहले से सब कुछ मन माफिक निर्धारित किया जा सके। क्या ऐसी कोई कुंजी है? मैं जानना चाहता हूँ जिससे भविष्य के बारे में सब कुछ तय कर दिया जाए और हम पहले से ही उसकी भविष्यवाणी कर सकें। क्या ऐसी कोई कुंजी है जो आदमी को सफल होने की गारंटी दे सके? काश आदमी इस कुंजी के बारे में जान सके और ऐसे इस्तेमाल करना जान सके। मैं आपको बताऊं, ऐसी कुंजी उपलब्ध है, मैंने इसे पाया भी है। क्या आपको कभी इस बात पर हैरत हुई कि दुनिया में इतने सारे लोग कड़ी मेहनत और ईमानदारी से काम करते हैं, लेकिन उन्हें जीवन में कुछ खास हासिल नहीं हो पाता, जबकि कुछ लोगों के बिना मेहनत किए ही बहुत कुछ उपलब्ध हो जाता है, यानी उनके हाथों में कोई जादू है। जी हाँ, आपने कई लोगों को कहते हुए भी सुना होगा, वह जिस चीज को भी छूता है वह सोना हो जाता है। क्या आपने कभी गौर किया है, एक आदमी अपने जीवन में कामयाब हुआ, वह हमेशा सफलता की दिशा में ही प्रयत्नशील रहा, जबकि असफल व्यक्ति हमेशा असफलता की दिशा में ही काम करता रहा। ऐसा सिर्फ लक्ष्यों की वजह से ही होता है। हम में से कुछ लोगों के सामने लक्ष्य होते हैं और वह उसी दिशा में काम करते हैं, जबकि कुछ लोगों के सामने कोई लक्ष्य नहीं है। लक्ष्य साथ रखने वाले व्यक्ति सफल होते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि किस दिशा में आगे बढ़ना है। एक ऐसे जहाज के बारे में सोचिए जो बंदरगाह से बस चलने ही वाला है, अपनी यात्रा के पूरे नक्शे और पूरी योजना के साथ। जहाज के कैप्टन और चालक दल के सदस्यों को यह अच्छी तरह मालूम है कि वो जहाज कहां जाने वाला और कितने समय पर पहुंचेगा। इस जहाज के सामने एक स्पष्ट लक्ष्य है। स्पष्ट लक्ष्य और स्पष्ट मैप रखने वाला जहाज दस हजार बार अभियान में से नौ हजार नौ सौ निन्यानवे बार अपने उसी लक्ष्य पर पहुंचेगा जहां के लिए रवाना हुआ था, यानी शत प्रतिशत लक्ष्य पर। अब इसी तरीके के एक दूसरे जहाज के बारे में सोचिए। फर्क सिर्फ इतना है, इस बार कोई कैप्टन नहीं है, ना ही कोई चालक सदस्य है। इस जहाज के सामने कोई लक्ष्य नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है, बस इंजन स्टार्ट करके इसे जाने दिया जाता है। मैं सोचता हूं कि आप भी मुझसे सहमत होंगे कि बंदरगाह से निकलते के बाद ही जहाज या तो डूब जाएगा या तूफान में घिर जाएगा या किसी वीरान टापू में बंद हो जाएगा। ये किसी स्थान पर पहुंच ही नहीं सकता, क्योंकि इसके सामने ना तो कोई लक्ष्य है और ना ही इसके साथ कोई मार्गदर्शन। बिल्कुल यही बात मनुष्य पर भी लागू होती है। एक सेल्समैन का ही उदाहरण ले लीजिए। आज दुनिया में कुशल सेल्समैन के व्यवसाय से बढ़कर कामयाबी की उम्मीद किसी और पेशे में नहीं है। अगर हमारे सामने लक्ष्य स्पष्ट हो और हम अपने काम में होशियार हो तो सेलिंग प्रोफेशन यानी बिक्री का व्यवसाय दुनिया का सबसे ज्यादा आमदनी कमाकर देने वाला पेशा है। आज हर कंपनी को होशियार से होशियार सेल्समैन की जरूरत है और वह उसे बड़ा चढ़ाकर पारिश्रमिक देने को भी तैयार है। उनके लिए तरक्की की असीम संभावनाएं हैं, लेकिन आपको ऐसे कुशल लोग कितने मिल पाते हैं? किसी ने एक बार कहा था कि आज मानव जाति का पूरा ध्यान मजबूत लोगों को फायदा उठाने से रोकने में नहीं, बल्कि कमजोर लोगों को नुकसान उठाने से रोकने में है।
आज अर्थव्यवस्था की तुलना एक कॉन्वॉय यानी कि काफिले से की जा सकती है। जिस तरीके काफिला उस गति से आगे बढ़ता है जिससे उससे सबसे धीमी गति वाली टुकड़ी को भी साथ में लेकर चल सके, ठीक उसी प्रकार आज पूरी अर्थव्यवस्था अपनी सबसे कमजोर कड़ी की हिफाजत की धीमी पड़ गई है। इसलिए आज रोजी रोटी कमाना तो काफी आसान हो गया है। आज आजीविका के लिए, परिवार चलाने के लिए किसी खास बुद्धि या प्रतिभा की जरूरत नहीं है। आमतौर पर आदमी रोजी रोटी की इसी सुरक्षा की तलाश में रहता है और ये तथाकथित सुरक्षा हमें उपलब्ध भी है। लेकिन ये फैसला हमें करना है कि सीमा रेखा से कितनी ऊंचाई का लक्ष्य हम अपने लिए निर्धारित करना चाहते हैं। चलिए अब हम दुनिया के सबसे आश्चर्यजनक रहस्य पर, यानी जो कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूं, उस पर वापस चलते हैं। जीवन में स्पष्ट लक्ष्य रखने वाले लोग क्यों सफल होते हैं और लक्ष्यहीन लोग क्यों सफल होते हैं? चलिए अब मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताता हूं जिन्हें आप अगर सच में समझ लेते हैं तो आपके जीवन में बहुत जल्दी बदलाव आएगा। जो कुछ मैं आपसे कहने जा रहा हूं, अगर आप पूरी तरीके से समझ लेते हैं, आपका जीवन ऐसा नहीं रहेगा जो आज। आपको अचानक यह सौभाग्य मिल जाए कि अरसों से आपको लुभाता रहा है, आप जो कुछ भी चाहते हैं वह आपको समक्ष साकार होकर हो जाएगा। आप उन सभी चिंताओं, समस्याओं, परिस्थितियों से मुक्त हो जाएंगे जो अरसे से आपके घेरे हुए थी। शंकाएं और भय अतीत की चीजें हो जाएंगी। सफलता और असफलता की कुंजी क्या है, मैं आपको बतलाता हूं। हम जैसे सोचते हैं वैसा ही बनते हैं। मुझे बात फिर दोहराने दीजिए, हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं। पूरे इतिहास में जो भी महान बुद्धिमान लोग हुए हैं, चाहे वो शिक्षक हो, दार्शनिक हो या पैगंबर हो, उनके विचारों में कई मुद्दों को लेकर मतभेद रहा है, लेकिन एकमात्र इसी मुद्दे पर वे पूरी तरीके से सहमत रहे हैं। महान रोम सम्राट मार्कस एरेलियस ने कहा है, मनुष्य का जीवन वैसा ही बनता है जैसा उसके विचार उसे बनाते हैं। इजरायली ने इस बात को इस प्रकार कहा है कि यदि मनुष्य चाहे और प्रतीक्षा करे तो हर चीज हासिल की जा सकती है। बहुत लंबे और गहरे चिंतन मन के बाद इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि एक निश्चित लक्ष्य वाला मनुष्य हर हाल में इसे पूरा करता है। अगर दृढ़ इच्छा शक्ति हो तो इस राह में कोई अड़चन टिक नहीं सकती। राल्फ वाल्डो एमरन का कहना है कि एक आदमी वैसा ही बनता है जैसा वह पूरा दिन सोचता है। विलियम जेम्स ने भी यही कहा है, मेरी पीढ़ी की सबसे बड़ी खोज यही है कि मनुष्य अपनी सोच और अपने विचारों में परिवर्तन लाकर अपने जीवन को बदल सकता है। और उन्होंने यह भी कहा है कि जरूरत सिर्फ इस बात की है कि हम अपने जीवन में वंचित चीजों को वास्तव में घटित होता हुआ मान लें। धीरे धीरे सोच को जीवन में ऐसा संपर्क स्थापित होता चला जाएगा कि वंचित चीजें वास्तव में यथार्थ बन दरअसल हमारी सोच, हमारी आदतें और भावनाओं से इस कदर गुथ जाती हैं कि हमारा विश्वास साकार हो जाता है। विलियम जेम्स ने यह भी कहा कि यदि आप किसी परिणाम के विशेष के बारे में काफी ज्यादा सोचते हैं तो निश्चित तौर पर आप उसे हासिल भी कर लेते हैं। अगर आप अमीर बनने की इच्छा रखते हैं तो आप निश्चित तौर पर अमीर बन जाएंगे।
यदि आप विद्वान बनने की इच्छा रखते हैं तो आप विद्वान बन जाएँगे। इसी प्रकार यदि आप भला बनना चाहते हैं तो निश्चित तौर पर आप भले इंसान बन जाएँगे। आपको सिर्फ़ यह करना है कि वस्तु विशेष या लक्ष्य के लिए वास्तविक इच्छा शक्ति विकसित करें और उस दौरान एकमात्र वही लक्ष्य आपके सामने हो। ऐसा ना हो कि उस समय सैकड़ों अलग अलग चीज़ों पर आपका ध्यान भटके। आपको बाइबल का यह कथन याद होगा कि जो विश्वास करता है उसके लिए सब कुछ संभव है। डॉक्टर नॉर्मन विंसेंट पीले ने कहा है कि पूरी सृष्टि के महानतम नियमों में से एक नियम यह है कि अगर आपकी सोच नकारात्मक हो तो नकारात्मक परिणाम आपके लिए आते हैं, और अगर आपकी सोच सकारात्मक हो तो आपको सकारात्मक नतीजे मिलते हैं। यह एक साधारण सी वास्तविकता है जो समृद्धि और सफलता के इस आश्चर्यजनक नियम का आधार है। केवल चार शब्दों में कहा जाए तो विश्वास करो और सफलता पाओ। विलियम शेक्सपियर ने इसे इस तरीके से कहा है कि हमारी शंकाएँ इतनी विश्वासघातनी हैं कि वह हमें कोशिश करने से भी भयभीत कर देती हैं और हम उन सभी मोर्चों पर हार जाते हैं जहाँ पर हम जीत सकते थे। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का कहना है, लोग अपनी हालत के लिए हमेशा अपनी परिस्थितियों को दोष देते हैं, लेकिन मैं परिस्थितियों में विश्वास नहीं करता। इस दुनिया में कामयाबी हासिल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अपनी मनचाही परिस्थितियाँ खुद बनाई। ये वास्तविकता कितनी सुखद है, है ना? और किसी, जिस किसी ने भी इस पर विश्वास किया है उसने सफलता हासिल की है। हम वही बन जाते हैं जिसके बारे में हम सोचते रहते हैं। इसीलिए अगर हम किसी ठोस और सार्थक लक्ष्य के बारे में सोचें तो हम ज़रूर इसे हासिल भी कर लेंगे। दूसरी ओर वो आदमी जिसने सामने कोई लक्ष्य नहीं है, जिसे नहीं मालूम कि उसे कहां जाना है, और जो इसी वजह से संशय, भय, चिंता और परेशानियों से घिरा हुआ है, वह वैसा ही हो जाएगा जैसा कि वो सोच रहा है। और अगर ऐसा ही है तो किसी भी चीज़ के बारे में नहीं सोच रहा है तो यह आदमी कुछ भी नहीं बन पाएगा। आइए अब यह समझें कि यह सारा सार काम कैसे करता है, क्यों हम वैसा ही बन जाते हैं जैसा कि हम सोचते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि यह सारा सार कुछ क्यों और कैसे होता है। कल्पना कीजिए कि किसान के पास थोड़ी ज़मीन है, ज़मीन बड़ी अच्छी और उपजाऊ है। ज़मीन में क्या बोया जाए यह फैसला पूरी तरह किसान लेता है। वह जो बोए ज़मीन को इससे कोई मतलब नहीं। यह ध्यान दीजिए कि मनुष्य का मन भी ज़मीन के समान है, बल्कि हम मानव मन की तुलना में ही ज़मीन का उदाहरण दे रहे हैं। ज़मीन की ही तरह मन को भी इस बात से कोई मतलब नहीं है आप उसमें कैसे विचार बोते हैं। बस जो कुछ भी इसमें बोया जाएगा वह उसी की फ़सल आपको वापस लौटाएगा। यही वास्तविकता लागू होती है सकारात्मक और नकारात्मक विचारों के साथ। यदि आप सकारात्मक विचार बोएँगे तो कामयाबी की फ़सल काटेंगे, यदि नकारात्मक विचार बोएँगे तो नाकामयाबी की फ़सल काटेंगे। कल्पना कीजिए उस किसान के हाथ में दो तरीके के बीज हैं, एक तो किसी अनाज का और दूसरा किसी जहरीले पौधे का। किसान ज़मीन में दो स्थानों पर दोनों बीज को बोता है, वह उन स्थानों पर पानी देता है और उनकी देखभाल भी करता है।
अब ज़मीन जो कुछ बोया गया है, उसे वापस लौटाती है। दोनों पौधे उगते हैं, एक अन्न का और दूसरा जहर का। बाइबल में कहा भी गया है, आप जैसा बोएँगे, वैसा ही काटेंगे। याद रखिए कि ज़मीन को इस बात से कोई मतलब नहीं है कि वह अन्न लौटा रही है या जहर। अब मानव मस्तिष्क ज़मीन से कहीं ज़्यादा भरोसेमंद है, कहीं ज़्यादा उर्वर है और कहीं ज़्यादा चमत्कारी है, लेकिन यह ज़मीन के सिद्धांत पर ही काम करता है। यह भी इस बात की चिंता नहीं करता कि हम इसमें क्या बो रहे हैं, बस जो कुछ भी बोया जाएगा वही वापस मिलेगा, चाहे वह सफलता हो, असफलता हो, एक निश्चित स्पष्ट लक्ष्य हो या असमंजस की स्थिति हो, गलतफहमी हो, भय हो या चिंता हो, कुछ भी हो, बस जो भी हो इसमें डालेंगे वही लौटकर हमारे सामने वापस आएगा। आपको मालूम है कि मानव मस्तिष्क आज इस धरती पर एकमात्र अंतिम महादेश है जिसका आज तक अन्वेषण नहीं हुआ है। इसमें हमारी कल्पना से भी परे कुछ समृद्धि भरी पड़ी है। यदि हम सकारात्मक विचार डालें तो ये भारी सफलता और सुख समृद्धि हमें वापस लौटाएगा। आप ये कह सकते हैं तो लोग अपनी मस्तिष्क का अधिक इस्तेमाल क्यों नहीं करते? लोगों के पास इसका भी जवाब है। हमारा मस्तिष्क एक उन्नत यंत्र के रूप में हमें जन्म से ही मिला हुआ है, निःशुल्क, बिल्कुल मुफ्त। और जो चीज हमें मुफ्त मिलती है उनको हम बहुत कम महत्व देते हैं। महत्व देते हैं उन चीजों को जो पैसों से आती हैं, जबकि हकीकत में इसके विपरीत बात ही सही होती है। आज जो भी चीजें हमारे जीवन में वास्तव में महत्वपूर्ण है वह हमें निःशुल्क उपलब्ध है। हमारा मस्तिष्क, हमारी आत्मा, हमारा शरीर, हमारी आशाएँ, हमारे सपने, हमारी आकांक्षाएँ, हमारी बुद्धि, हमारा परिवार, हमारे बच्चे, दोस्तों का प्यार, यहाँ तक कि प्रकृति का उपहार, हवा, धूप, पानी, ये सब कुछ निःशुल्क है। ये सभी अनमोल चीजें हमें निःशुल्क मिली हुई हैं और जिन चीजों के लिए हम पैसे खर्चते हैं वे इनके मुकाबले काफी हल्की हैं, स्तरहीन हैं और किसी भी चीज से बदला नहीं जा सकता। लेकिन प्रकृति की ओर से निःशुल्क मिली चीजें कभी नहीं बदली जा सकती। और दूसरी बात यह है कि मानव मन की शक्तियों का भरपूर उपयोग नहीं हुआ है। मन इतना शक्तिशाली है कि इसे जो भी काम सौंपा जाए कर सकता है, लेकिन आमतौर पर हम बड़े और महत्वपूर्ण कामों के बदले छोटे मोटे कामों के लिए ही इसका इस्तेमाल करते हैं। कई विश्वविद्यालयों ने यह साबित कर दिया है कि हम में से अधिकांश लोग अपनी क्षमता का 10% ही इस्तेमाल करते हैं। हमारी शेष क्षमता यूँ ही अनछुई रह जाती है। अब आप फैसला कीजिए कि आपको क्या करना है। अपना लक्ष्य अपने मस्तिष्क रूपी जमीन में बो दीजिए। यह आपके पूरे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण फैसला होगा। आप एक बार बेहद कामयाब सेल्समैन बनना चाहते हैं, कंपनी के कुशल और सक्रिय कर्मचारी रूप में जगह जगह जाना जाना चाहते हैं, आपको सिर्फ यह करना है कि इस लक्ष्य रूपी बीज का रोपण अपने दिलो दिमाग में कर लेना।
जतन से एकाग्रत होकर इस देखभाल करनी है। लक्ष्य की दिशा में आगे बढ़े, कार्यशील रहें और एक दिन आपका सपना हकीकत में बदल जाएगा। कोई सवाल ही नहीं है कि ऐसा ना हो। आप समझ लीजिए कि यह प्रकृति के अन्य नियमों की तरह एक नियम है, जैसा सर आइजैक न्यूटन का गुरुतत्व आकर्षण का नियम है। यदि आप किसी इमारत की छत से छलांग लगा दें तो आप नीचे ही उतरेंगे, ऊपर नहीं जाएँगे। प्रकृति के सभी नियम हमेशा सही होते हैं, हमेशा काम करते हैं। आप भी बिल्कुल सकारात्मक दिशा में अपने लक्ष्य को सोचिए, हमेशा जागी आँखों से सपना देखिए कि आपने अपना लक्ष्य हासिल कर लिया है। उन कामों के बारे में सोचिए और खुद को उन्हें करता हुआ देखिए जो लक्ष्य तक पहुँचाने के बाद आपको करने हैं। आज हमारे समय के दौरान को यदि औषधियों का युग या अल्सर और नर्वस ब्रेकडाउन का युग कहा जाए तो यह गलत नहीं होगा। आज जब चिकित्सा विज्ञान ने स्वास्थ्य और लंबी उम्र पाने की दिशा में इतनी कामयाबी हासिल कर ली है, लेकिन इसके बावजूद लोग समस्याओं से जूझने में तनावग्रस्त हो रहे हैं और खुद को असामयिक मौत की तरफ़ धकेल रहे हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने महान प्राकृतिक नियमों का अपनाना नहीं सीखा, जो हमारे लिए बेहद कारगर और लाभकारी है। हमारे सोचने विचारने के तरीके में ही ये चमत्कार छुपा हुआ है। दरअसल हर व्यक्ति अपनी समझ सोच का ही योग फल होता है, वह स्वीकार करे या ना करे, लेकिन वो जो आज जिस स्थिति में है वो अपनी सोच का ही नतीजा है। हम में से हर एक को भविष्य में अपनी आज की सोच का ही प्रतिफल मिलने वाला है, क्योंकि आज, कल या अगले महीने, अगले वर्ष हमारी सोच की जो दिशा रहेगी उसी से हमारा भविष्य या हमारा जीवन निर्धारित होगा। आपका मन मस्तिष्क ही आपके संपूर्ण व्यक्तित्व और जीवन को निर्देशित करता है। मुझे याद है एक बार मैं कहीं जा रहा था और रास्ते पर सड़क किनारे मैंने एक भारी भरकम मशीन को भीषण आवाज़ के साथ काम करते हुए देखा। मशीन एक बार में करीब 20 टन मिट्टी उठा रही थी और एक छोटा सा आदमी दो पहियों हाथों से थामे मशीन को निर्देशित कर रहा था। एकदम से मुझे लगा कि इस मशीन की तुलना मानव मस्तिष्क से की जा सकती है। विशाल ऊर्जा के स्रोत को इस मस्तिष्क रूपी मशीन का नियंत्रण हमारे हाथों में है। क्या आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे इस प्रभावशाली शक्तिशाली मशीन को इसी भरोसे छोड़कर कि किसी खड्ड में गिर जाने देंगे, या आप दोनों हाथ मजबूती से उठाकर इसके व्हील पर जमाए रखेंगे और इसकी ताकत किसी खास उद्देश्य के लिए लगाएँगे? ये दोनों विकल्प आपके ऊपर है, क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और मशीन का नियंत्रण आपके हाथों में है। अब देखा ना आपने कि हमने सफलता प्रदान करने वाले नियम एक दो धारी तलवार की तरह है। हमें अपनी सोच और विचारों पर नियंत्रण रखना चाहिए। विचारों का यह अहम नियम है जहाँ एक और आदमी की सफलता सुख और समृद्धि की ओर ले जाता है, उसे जीवन में वे खुशियाँ उपलब्ध कराता है जिनका उनके परिवार और अपने परिवार के लिए कभी सपना नहीं देखा था। वहीं दूसरी ओर यही नियम उसे गटर में भी धकेल सकता है।
सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि मनुष्य किस तरह इस नियम का इस्तेमाल करता है। यही है दुनिया का सबसे आश्चर्यजनक रहस्य। अब सवाल यह है कि मैं इस आश्चर्यजनक क्यों कहूँ और रहस्य भी क्यों कहूँ? वास्तव में यह कोई रहस्य तो बिल्कुल नहीं है। पहले पहल किसी बुद्धिमान व्यक्ति ने इस प्राकृतिक नियम की सच्चाई प्रमाणित की थी और बाद में पूरी बाइबल में बार बार इसका ज़िक्र हुआ है, लेकिन बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा। यही कारण है कि ये लोग के लिए आश्चर्यजनक है और इसी वजह से रहस्य भी बना हुआ है। मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गलियों से जाएँ और एक एक कर हर व्यक्ति से पूछें कि सफलता का रहस्य क्या है, तो आपको महीने भर की कोशिश के बाद शायद ऐसा एक भी आदमी नहीं मिलेगा जो आपको यह रहस्य बता पाए। आज जो कुछ हमने जाना वह हमारे लिए वास्तव में अत्यंत मूल्यवान है। यदि हम ये समझ रहे हैं कि जीवन में लागू भी कर सकेंगे, ये ना सिर्फ़ हमारे लिए बल्कि हमसे जुड़े और हमारे आसपास के हर व्यक्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण। जीवन को नीरस और उबाऊ नहीं बल्कि एक उत्तेजनापूर्ण अभियान होना चाहिए। आदमी को अपनी ज़िंदगी पूरी ज़िंदा दिली से भरपूर जीनी चाहिए। वह सुबह सवेरे नींद टूटने पर खुश होना चाहिए, उसे अपना मनपसंद व्यवसाय करना चाहिए, क्योंकि वह इसे बेहतर ढंग से कर पाएगा। एक बार मैंने एक दैनिक के संपादक का व्याख्यान सुना था। उन्होंने अंत में जो कहा उसे मैं कभी भुला नहीं पाया। उन्होंने कुछ इस तरह कहा था, अपने व्यवसाय में मैंने कही जाने वाली बातें, एक तो ये कि लोग मूल रूप से भले होते हैं, ये भी कि सभी कहीं ना कहीं से आए हैं, इसलिए इस धरती पर बीच का समय हमें रोमांचक अभियान की तरह बिताना है। सृष्टि के रचयिता ने कहा कि बीच में कोई सीढ़ी तो होती नहीं है, लेकिन उस महान शिक्षक ने, उस रचयिता ने समय समय पर इस रहस्य का उद्घाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे तुम्हारे समक्ष सत्य बनकर अवतरित होगा। मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ। यह परीक्षा 30 दिनों तक चल, चलेगी। यदि आपने अच्छी परीक्षा दी तो यह आपके जीवन को बेहतर से बेहतर रूप में पूरी तरीके से बदल देगी। सत्रहवीं शताब्दी में वापस लौटे, जब महान वैज्ञानिक सर आइजैक न्यूटन ने हमें भौतिकी के कुछ नियम बताए थे, जो मनुष्य पर भी उतनी ही सच्चाई से लागू होते हैं जितने की सृष्टि के अन्य वस्तुओं पर। इन नियमों में से एक नियम है, प्रत्येक क्रिया की बिल्कुल समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूल्य चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। तीस दिनों के लिए आप प्रयोग का नतीजा बिल्कुल उसी अनुपात में होगा जिस अनुपात में आपने प्रयास किया। एक डॉक्टर बनने के लिए आपको कई वर्षों तक कठिन परिश्रम और अध्ययन करने का मूल्य चुकाना होगा। उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या बिक्री के व्यवसाय में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि चीज़ों की बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुँचाने की या स्वीकृति कराने की भी हमारी क्षमता कितनी है। लेकिन औरों को बेहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूल्य चुकाते हैं। हमें यह मूल्य चुकाने को तैयार भी रहना चाहिए। अब सवाल है कि यह मूल्य है क्या? इसमें कई बातें हैं। पहली तो ये कि हमें बौद्धिक रूप से और भावनात्मक रूप से यह समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं, बिल्कुल वैसा ही बनते हैं। इसलिए अपने जीवन को नियंत्रित करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंत्रित करना होगा। हमें अच्छी तरह से समझ लेना होगा कि जैसा हम बोएँगे, वैसा ही हम काटेंगे। दूसरी बात, हमें अपने मन से सभी अड़चनों, बेड़ियों को काट फेंकना होगा। यह सोचकर काम को अधिकतम आगे बढ़ाना होगा कि यही काम हमारे लिए दैवीय रूप से निर्धारित है। यानी यह समझना होगा कि सभी सीमाएँ रेखाएँ हमारी खुद की बनाई हुई हैं। हमारे सामने कल्पना से भी बढ़कर अवसर मौजूद है। अर्थात हमें तमाम संकीर्णाओं से और पूर्वग्रहों से ऊपर उठना होगा। तीसरी बात, अपनी समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रेरित करने में पूरी क्षमता और साहस का इस्तेमाल करना होगा और साथ ही अपने लिए एक निश्चित और स्पष्ट लक्ष्य निर्धारित करने के लिए भी। अपने मस्तिष्क के बारे में सभी संभव कोणों के विचार करने का अवसर देना होगा। अपनी कल्पना को खुली छूट देनी होगी कि वह हर संभावित समाधान की परख कर सके। यह विश्वास करने से इंकार करना होगा कि लक्ष्य के प्रति मार्ग में कभी कोई परिस्थिति आपको हरा भी सकती है। जब आपको लक्ष्य की ओर ले जाने वाला मार्ग स्पष्ट दिखे तो बिल्कुल तत्परता से फैसला लेते हुए काम करना होगा और आपको लगातार इस तथ्य से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के क्षेत्रों के बीच में खड़े हुए हैं। और चौथी बात कि आप जो कुछ भी कमाएँ, उसका 10 प्रतिशत निश्चित रूप से बचाएँ। ये हमेशा याद रखें कि आपका व्यवसाय चाहे जैसा भी हो, यदि आप मूल्य चुकाने को तैयार हैं, उसमें अनंत संभावनाएँ भरी हुई हैं। आइए हम उन महत्वपूर्ण बिंदुओं को दोबारा ले जाएँ एक खूबसूरत जीवन बिताने के लिए मूल्य के तौर पर हमें क्या क्या चुकाना है। पहला, हम वैसा ही बनेंगे जैसा हम सोचते हैं। दूसरा, कल्पना शब्द का महत्व समझे और मस्तिष्क को ऊँची उड़ान भरने दें। तीसरी बात, साहस, हर दिन अपने लक्ष्य की ओर एकाग्रित हो। और चौथी बात कि जो भी कमाएँ उसका 10 परसेंट बचाएँ। साथ ही यह भी याद रखें कि कोई भी विचार तब तक व्यर्थ है जब तक हम कार्यान्वित ना हो। और अब मैं 30 दिनों के परीक्षण को समझाने की कोशिश करूँगा। अपने दिमाग में स्पष्ट कर लें कि इस परीक्षण में आप कुछ भी खोने नहीं जा रहे हैं, बल्कि मुमकिन है आप सब कुछ पा सकते हैं। दो बातें हम सब पर लागू होती हैं। हम सब कुछ ना कुछ चाहते हैं।
हम सब किसी ना किसी चीज़ से भयभीत रहते हैं। मैं चाहूँगा कि आप एक कार्ड पर लिखें कि क्या चीज़ है जिसे आप सबसे ज़्यादा चाहते हैं। हो सकता है कि ये रुपया पैसा हो, आप अपनी आमदनी दुगना करना चाहते हो या एक खास परिणाम में रुपया पैसा कमाना चाहते हो। हो सकता है कि आप एक खूबसूरत मकान चाहते हो या अपने व्यवसाय में कामयाबी चाहते हो या फिर जीवन में खाम, खास मकाम की तमन्ना हो आपको, या फिर परिवार में ज़्यादा तालमेल और एकता की अभिलाषा हो। हम सब कुछ ना कुछ ना कुछ की तमन्ना ज़रूर रखते हैं। आप अपने कार्ड पर स्पष्ट लिखिए कि आपकी कामना क्या है। यह निश्चित कर लीजिए कि यही आपका एकमात्र स्पष्ट लक्ष्य है और अपना ये कार्ड किसी और को मत दिखाइए, बल्कि उसे अपने पास रखिए ताकि आप दिन भर में इसे कई बार देख सकें। इस पर लिखे गए लक्ष्य के बारे में सुबह नींद से जागने पर प्रफुल्लित होकर और शांत चित्त से सोचिए। दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ड को देखिए और रात में सोने जाने से पहले भी देखिए। कार्ड को देखते समय यह बात याद रखें कि आप वैसे ही बनते हैं जैसा आप सोचते हैं, और चूँकि आप अपने लक्ष्य के बारे में सोच रहे हैं इसलिए यह समझिए कि बहुत ही जल्दी आप इस लक्ष्य को हासिल भी कर लेंगे। दरअसल जिस पल आपने अपनी इच्छाएँ उस कार्ड पर लिखी, उसके बारे में सोचना शुरू किया, उसी पल से वो लक्ष्य आपका हो चुका है। जब आप काम से बाहर निकलते हैं तो आसपास फैली प्रचुरता की ओर देखिए। इस तरह की प्रचुरता पर आपका भी उतना ही अधिकार है जितना औरों का है। यदि आप चाहें और प्रयत्न करें तो यह प्रचुरता आपकी हो सकती है। अब हम थोड़े मुश्किल हिस्से की तरफ़ आते हैं। मुश्किल इसलिए कि इसमें, इसके अनुसार आपको कुछ नई आदतें विकसित करनी होंगी और नई आदतें आसानी से नहीं बनती, लेकिन अगर एक बार पड़ जाएँ तो फिर जीवन भर आपकी साथी बनी रहती हैं। जिस चीज़ से भी आपको भय लगता है उसके बारे में सोचना बंद कर दीजिए। हर बार जब कोई भयानक और नकारात्मक विचार आपके मन में आए तो उसकी जगह पर आपने अपने आप को सकारात्मक महत्वपूर्ण लक्ष्य का विचार लाना है। उसकी सजीव कल्पना मन में भर लीजिए। इस दौरान ऐसा समय भी आएगा जब आपको लगेगा कि ये प्रयास छोड़ देना चाहिए, क्योंकि आदमी के लिए सकारात्मक सोचने की अपेक्षा नकारात्मक सोचना ज़्यादा आसान होता है और यही वजह है कि सिर्फ़ पांच परसेंट लोग ही कामयाब हो पाते हैं। आपकी कोशिश होनी चाहिए कि इसी प्रतिशत वाले वर्ग में अपनी जगह बनाएँ। इस तीस दिनों के लिए अपने मस्तिष्क का नियंत्रण पूरी तरीके से आपके हाथों में होना चाहिए। इस दौरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमति आप देंगे। तीस दिनों की इस परीक्षण अवधि के दौरान हर दिन आप उससे भी ज़्यादा काम करें जितना आपको करना है। इसके अलावा एक उत्साही सकारात्मक रुख बनाए रखें के लिए पहले से भी ज़्यादा कोशिश करें। ये सारा कुछ ध्यान से करते हुए जीवन में आपको उसी अनुपात में कुछ मिलेगा जिस अनुपात में आप लगाएँगे।
जिस क्षण आप किसी लक्ष्य की दिशा में काम करने का फैसला करते हैं, उसी क्षण आप एक सफल व्यक्ति बन जाते हैं, क्योंकि आप उसी क्षण ऐसे सफल लोगों की श्रेणी में आ जाते हैं जिन्हें मालूम है कि वे किधर जा रहे हैं। इसका मतलब है कि लक्ष्य निर्धारित करने के साथ ही आप प्रत्येक सौ में से शीर्ष के पाँच लोगों में आ गए हैं। लक्ष्य की तरह हासिल किया जाए, इस चिंता में आपको ज़्यादा उलझिए मत, इसे पूरी शक्ति पर छोड़ दीजिए। आपको सिर्फ़ यह मालूम होना चाहिए कि आप किधर जा रहे हैं, किस दिशा में जा रहे हैं। बाकी के सारे प्रश्न जैसे जैसे सामने आएँगे, उनका जवाब भी खुद ब खुद मिलता जाएगा। आप धर्मोपदेश के ये शब्द याद रखिए और उन्हें परीक्षण के दौरान हर दिन अपने सामने रखिए। प्रश्न पूछो और उनका जवाब तुम्हें प्राप्त होगा। खोजो और तुम उसे पालोगे। दस्तक दो, तुम्हारे लिए द्वार खुलेंगे, क्योंकि हर व्यक्ति जो जिज्ञासा रखता है और उत्तर पाता है, जो ढूंढता है उसे प्राप्त होता है और जो दस्तक देता है उसके लिए द्वार खुलता है। ये सब जितने सहज हैं उतने ही चमत्कारी भी। दरअसल ये सिद्धांत इतना सरल है कि हमारे कठिन शब्दों में उलझकर इसे समझना शायद मुश्किल होगा। बस आपके लिए जानना ज़रूरी यह है कि 30 दिनों के दौरान आपके सामने स्पष्ट लक्ष्य हो, उसे पूरा करने का विश्वास भी हो, चाहे आप किसी भी पेशे में जुड़े हो, इस 30 दिनों के दौरान अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करें, जैसा आपने अभी तक नहीं किया। हर दिन अपना लक्ष्य आपकी आँखों के सामने रखें। उसके बाद जीवन का जो नया पहलू आपके सामने होगा, उस पर आपको खुद पर आश्चर्य होगा। प्रसिद्ध संपादिका और लेखिका डोरोथी ब्रांड ने अपने लिए इस राज को ढूंढ निकाला। अपनी पुस्तक वेकअप एंड लिव के इस बारे में उन्होंने लिखा है, उनका पूरा चिंतन, मनन और दर्शन जैसे इन शब्दों में समा गया है, इस तरह काम करो, मानो असफल होना असंभव है। डोरोथी ने अपने परीक्षण अवधि पूरी ईमानदारी और विश्वास से पूरी की और आश्चर्यजनक सफलता ने उन्हें पूरे जीवन में बदलाव ला कर दिया। अब आप 30 दिनों तक अपना परीक्षण करें, लेकिन तब तक परीक्षण शुरू ना करें जब तक आप इससे जुड़ने के लिए खुद को पूरी तरीके से तैयार ना कर लें। आप पाएँगे कि दृढ़ लगनशील होने की वजह से आप में विश्वास भी झलक रहा है। कहा जा सकता है कि दृढ़ लगन विश्वास का ही दूसरा नाम है। यदि आपको विश्वास नहीं है तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते। यदि 30 दिनों के लिए परीक्षण के दौरान आप असफल हो जाएँ, यानी नकारात्मक विचारों से पराजित हो जाएँ, तो फिर से शुरुआत करें। धीरे धीरे आपकी नई आदतें बनती जाएँगी और आप अपने आप को उन गिने चुने लोगों में पाएँगे जिनके सामने कुछ भी असंभव नहीं है। आप अपने कार्ड को मत भूलें। जब आप जीने का ये नया ढंग शुरू करते हैं तो ये कार्ड आपके लिए निहायत ज़रूरी है।
इसकी एक तरफ़ आप अपना लक्ष्य लिखें, जो भी आप लक्ष्य हो, और दूसरी तरफ़ आप वो पंक्तियाँ लिखें, पूछो और वो तुम्हें मिलेगा, ढूंढो और तुम उसे निश्चित पाओगे, दस्तक दो और द्वार तुम्हारे लिए खुलेगा। परीक्षण के दौरान अपने खाली समय में प्रेरक पुस्तकें पढ़ें, ये आपके लिए काफ़ी उपयोगी रहेंगी। जीवन में कभी भी कोई महान कार्य बिना प्रेरणा के संपन्न नहीं हो सका। यह ध्यान रखें कि परीक्षण अवधि के 30 दिनों के दौरान आपकी प्रेरणा आपके शीर्ष बिंदु पर रहे। सबसे बड़ी बात है कि आप चिंता बिल्कुल ना करें, क्योंकि चिंता भय को जन्म देती है और भय जीवन को तोड़ देता है। याद रखें कि आपको अपना लक्ष्य अपने सामने बिल्कुल स्पष्ट रखना है, बाकी सारी चीज़ें खुद ब खुद तय होती चली जाएँगी। यह भी ध्यान रखें कि आप हमेशा शांत और प्रसन्नचित रहें। हो सकता है कि परीक्षण को कठिन जानकर कोई कहे कि मैं इसकी चिंता क्यों करूँ। देखिए, जीवन में कोई भी असफल नहीं होना चाहता, कोई भी पीछे नहीं रहना चाहता, कोई नहीं चाहता कि जीवन चिंता, भय और निराशा से भरा हो। इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि आप जो बोएँगे वही काटेंगे। अगर आप नकारात्मक विचारों की सफल बोते हैं तो आप नकारात्मक विचारों को ही काटेंगे, और सकारात्मक बोते हैं तो सकारात्मक ही काटेंगे। और अब एक बात, और अक्सर ऐसी प्रवृत्ति देखी जाती है, सुनी गई बातें धीरे धीरे भूलने लगते हैं, इसलिए इस रिकॉर्ड को बीच में जाकर अपने आप को याद दिलाते रहिए। नई आदत विकसित करने के लिए आपको क्या करना है, नियमित अंतराल पर अपने पूरे परिवार के साथ बैठकर इसे सुने। आपको ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जिनका कहना होगा कि वे ऐसे नियम को जाने समझें सीखे बिना ही पैसा कमाना चाहते हैं। ये वैसे लोग हैं जो बिना किसी की परिश्रम के बिना बिना कोई कीमत चुकाए मुफ़्त में ही कुछ पाना चाहते हैं। ऐसे लोग जीवन में असफल रहते हैं। यह जायज़ और सार्थक ढंग से पैसे कमाने का सर्वोत्तम तरीका है। लोगों को उपयोगी और आवश्यक वस्तुएँ तथा सेवाएँ उपलब्ध कराई जाएँ। हम अपने उत्पाद और सेवाओं का विनिमय ही लोगों के पैसों से करते हैं, इसीलिए प्रामाणिक नियम के अनुसार हमें उसी अनुपात में आर्थिक लाभ हासिल होगा जिस अनुपात में हम लोगों की सेवा करेंगे। सफलता कभी भी पैसे कमाने का परिणाम नहीं है, बल्कि इसके विपरीत सफलता परिणाम स्वरूप ही हम पैसा कमाते हैं, और सफलता हमें उसी अनुपात में हासिल होगी जिस अनुपात में हम परिश्रम करेंगे। लोगों को अपनी सेवाएँ उपलब्ध कराएँ। अधिकांश लोग इस नियम को उल्टा समझते हैं। उनका मानना होता है कि अगर आप भरपूर पैसा कमा रहे हैं तो आप सफल है, जबकि सच्चाई ये है कि आप पैसा तभी कमा सकते हैं जब आप पहले अपने आप को सफलता प्राप्त करके देते हैं। अन्यथा उस आदमी की कहानी का उदाहरण ही बनेगा जो अंगीठी के पास बैठ तो गया है और कह रहा है कि पहले मुझे आँच दो तब मैं लकड़ियाँ डालूँगा। आप क्या मानते हैं आज दुनिया में कितने लोगों को जीवन के प्रति ऐसा रवैया होगा? उनकी संख्या करोड़ों और अरबों में होगी। जबकि हमें समझना चाहिए कि पहले ईंधन डालने पर ही आग मिलेगी। ठीक इसी तरीके से हमें अपनी सेवाएँ कार्यों पर ध्यान देना चाहिए।
तब पैसों की उम्मीद करनी चाहिए। अपने आप को कभी पैसों से मत जोड़िए, बल्कि परिश्रम, कार्य सेवा, सपनों और उन्हें साकार करने की इच्छाओं से जोड़े। आप ऐसा करके देखें, फिर देखिए आपके आज कितनी प्रचुर संपत्ति है और समृद्धि आती है। समृद्धि भी परस्पर विनिमय के नियम पर ही आधारित है। कोई भी व्यक्ति जो समृद्धि के लिए परिश्रम करता है और योगदान करता है, वह स्वयं को समृद्ध बनाता है। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि परिणाम आपको उन लोगों से ना मिले जिनकी आपने सेवा करी, बल्कि किसी और जगह से मिले, क्योंकि ऐसा नियम है, प्रत्येक क्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। तीस दिन की परीक्षण अवधि से एक एक दिन करके गुजरते हैं। हमेशा ध्यान में रखिए कि आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के परिणाम और गुणवत्ता से मापी जाएगी जो आपने लोगों को उपलब्ध कराई है, और पैसा सिर्फ़ इस सेवा को मापने का एक पैमाना है। कोई भी व्यक्ति तब तक समृद्ध नहीं बन सकता जब तक वह औरों को समृद्ध ना करे। इस नियम में कोई अपवाद नहीं है। एक बार यदि यह नियम अच्छी तरह से समझ आ जाए तो कोई भी विचारवान व्यक्ति अपना भाग्य स्वयं बदल सकता है। यदि वह और अधिक चाहता है तो उसे लोगों को अधिक सेवा उपलब्ध करानी होगी। यदि वह और कम की चाहत रखता है तो उसे सेवा के परिणाम में कमी करनी होगी। यही वह मूल्य है जिसको अपनी इच्छा और जरूरतों के लिए चुकाना होगा। यदि आप सोचते हैं कि आपको औरों की दरकिनार कर स्वयं को समृद्ध कर लेंगे तो यह आपकी बहुत बड़ी भूल है। इससे आप स्वयं को ही दरकिनार कर लेंगे। यह बिल्कुल सांस लेने और छोड़ने के जैसा है कि आप जितना कुछ देंगे उतना ही आपको वापस मिलेगा। आप इस नियम को पलट सकते हैं। ऐसा कभी भी भूल कर मत सोचिए कि यह असंभव है। एक जाने माने चिकित्सक ने सफलता पाने के लिए छह सूत्रीय उपाय बताए हैं। पहला, एक निश्चित लक्ष्य निर्धारित करें। दूसरा, अपने को किसी आंकने वाली नकारात्मक सोच को त्याग दें। तीसरा, उन सभी कारणों पर विचार करना बंद कर दें जो आशंका जतलाते हैं कि आप सफल नहीं हो सकते। इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें जो आपको सफल बनाने पर विश्वास दिलाते हैं। अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं तो अपने बचपन के दिनों तक पीछे लौटकर उन कारणों को ढूंढ निकालने की कोशिश करें जिनकी वजह से पहले पहल यह बात आपके मन में बैठा दी गई थी कि आप सफल नहीं हो सकते। किसी ऐसे व्यक्ति का वर्णन लिखकर जिसे आप आदर्श रूप में मानते हैं, उसे विश्व, उसी विषय में अपनी धारणा को बदलें। आपने जिस आदर्श सफल व्यक्ति का अनुसरण करने का फैसला किया है, उसकी जगह पर स्वयं को रखकर सोचें और अभिनय तय करें। मानव सभ्यता के ज्ञात इतिहास की शुरुआत से ही विशेषज्ञ लोगों ने जो कुछ कहा है उसको अपनाने की कोशिश करें। आप जैसा बनना चाहते हैं वैसा बनने की कीमत चुकाएँ। ये काम निश्चित रूप से उतना मुश्किल नहीं है जितना कि असफल नाकाम व्यक्ति के रूप में जीवन जीना है।
तीस दिनों का परीक्षण पूरा करें, इसे दोहराएँ और फिर दोहराएँ। हर बार ये आदतें आपके भीतर आत्मसात होती जाएँगी ज़्यादा से ज़्यादा। और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप आश्चर्य करेंगे कि आप किसी और ढंग से जीवन जीने व्यतीत कर रहे थे। इस नए ढंग से जीवन जिए और प्रचुरता का द्वार आपके समक्ष खुल जाएगा। चारों ओर से सुख समृद्धि की ऐसी वर्षा होगी जिसके बारे में कभी आपने सोचा भी नहीं होगा। पैसा भरपूर मिलेगा, लेकिन इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आपको शांति मिले। यह नियम अपनाकर आप उन गिने चुने लोगों में शामिल हो जाएँगे जो शांत, आनंदपूर्ण और सफल जीवन व्यतीत कर रहे हैं। आज से ही आरंभ कीजिए। याद रखिए, खोने के लिए आपके पास कुछ भी नहीं है, जबकि पाने के लिए बिल्कुल नया जीवन आपके सम्मुख है।